हेलो दोस्तों, वेलकम। इस वीडियो में हम क्लास टेंथ मैथ्स के चैप्टर नंबर सिक्स त्रिभुज का एक उदाहरण करेंगे और ये फिगर आपके सामने गिवन है और हमें ये प्रूव करना है इस फिगर के हिसाब से। तो शुरू करते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है ये पाइथागोरस थ्योरम पे बेस्ड है। पाइथागोरस थ्योरम से ही ये सॉल्व होगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको पाइथागोरस थ्योरम पता होगी, फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ। एक समकोण त्रिभुज में देखो, समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं? जिसमें एक कोण 90 डिग्री का होता है। तो जो 90 डिग्री है उसके सामने की भुजा को हम कहते हैं कर्ण। तो पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से, पाइथागोरस प्रमेय के हिसाब से कर्ण का वर्ग यानी एसी का वर्ग बाकी दो भुजाएं जो हैं उनके वर्गों के योग के बराबर होगा। यानी एक दूसरी भुजा ये है और तीसरी भुजा है ये, तो इनके वर्गों के योग के बराबर होता है। ये पाइथागोरस प्रमेय है और इस प्रमेय का हम यहाँ पे प्रयोग करेंगे। तो आप देख सकते हैं इस फिगर में हमारे पास दो समकोण त्रिभुज हैं, एक ये है, इसमें ये 90 डिग्री है और दूसरा ये है, इसमें ये 90 डिग्री है। तो हम एक एक करके दोनों समकोण त्रिभुजों को लेंगे। तो सबसे पहले हम लेते हैं समकोण त्रिभुज ए डी बी। तो त्रिभुज ए डी बी में अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये 90 डिग्री है, तो इसके सामने वाला कर्ण हो गया। तो पाइथागोरस प्रमेय के हिसाब से कर्ण का वर्ग यानी ए बी स्क्वायर ये हो जाएगा बाकी दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर। तो एक भुजा है ए डी स्क्वायर और फिर है बी डी स्क्वायर। इसको हम इक्वेशन नंबर वन नाम दे देंगे और ऐसा क्यों लिखा है आप लिख सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय से, ओके। तो ये इक्वेशन नंबर वन हो गई है। इसी प्रकार से अब हम दूसरा त्रिभुज लेंगे, त्रिभुज ए डी सी। तो इसमें देखो, इसमें ये 90 डिग्री है त्रिभुज ए डी सी में और इसके सामने वाला कर्ण हो जाएगा तो क्या होगा, ए सी स्क्वायर बराबर A D square plus C D square. इतना समझ आ गया आपको। और ये इसका रीज़न भी सेम है पाइथागोरस प्रमेय से। अब समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो हमारे पास है और हमें प्रूव करना है ये। कैसे होगा सोचो आप यहाँ पे। तो आप नोटिस करेंगे कि जो हमने ये प्रूव करना है इसमें कहीं भी एडी नहीं है, बाकी सब है। यानी इसमें आपको इसमें आपको ये भी मिलेगा, ये भी मिलेगा, ये भी है और ये भी है, चारों है ना, लेकिन ए डी स्क्वायर नहीं है। तो ए डी स्क्वायर हमने यहाँ से हटाना है। तो कैसे करेंगे, हम समीकरणों को माइनस कर देंगे। तो सिंपली हम लिखेंगे समीकरण एक से समीकरण दो को घटाने पर, तो समीकरण एक हम ऊपर लिखेंगे, ये है ए बी स्क्वायर बराबर A D square plus B D square, और समीकरण दो है ए सी स्क्वायर बराबर A D square plus C D square. ध्यान रखना ए डी स्क्वायर को ए डी स्क्वायर के नीचे ही लिखेंगे, यानी मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपने ये इसके पीछे लिखा होता तो भी आप इसको इसके आगे लिख देते ताकि ए डी स्क्वायर के नीचे ए डी स्क्वायर हो। अब हम साइन चेंज करेंगे तो ये कट जाएगा और यहाँ पे आएगा A B square minus A C square बराबर B D square minus C D square. समझे? अब देखो सी डी स्क्वायर माइनस का है, इसको हम लेफ्ट में लेके आएंगे तो प्लस हो जाएगा, ये तो प्लस हो गया, और जो ये है इसको राइट में लेके जाएंगे तो वो राइट में जाने पे माइनस का प्लस हो जाएगा, और यही हमने प्रूव करना था, हेंस प्रूव्ड। ओके, तो आई होप आपको ये सब अच्छे से समझ आया होगा। बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए, यानी इस चैप्टर और बाकी चैप्टर्स के अन्य videos के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में playlist चेक करें। चैनल को ज़रूर Subscribe करें। Thanks for watching.